हाथियों से परेशान किसानों ने वन चौकी जाकर प्रदर्शन किया। किसानों की फसल को जंगली हाथियों ने बड़ी मात्रा में नुकसान पहुँचाया है, जिससे पीड़ित किसानों ने वन रेंज अधिकारी से समस्या के समाधान की मांग की है।
उत्तराखंड के लच्छीवाला और रामगढ़ क्षेत्र में हाथियों की घुसपैठ किसानों पर भारी पड़ रही है। क्षेत्र में हाथी लगातार किसानों की फसलों को रौंद कर बर्बाद कर रहे हैं। जानकारी के मुताबिक देर रात 20 से 25 हाथियों के झुंड ने बुल्लावाला गाँव में किसानों की धान व गन्ने की फसल को पूरी तरह बर्बाद कर दिया, जिससे आक्रोशित ग्रामीणों ने वन चौकी पहुंचकर प्रदर्शन करते हुए समस्या के समाधान की मांग की।
पच्चीस तीस बीघे ज़मीन पे बड़ा नुकसान किया हाथियों ने और बहुत मतलब पच्चीस तीस हाथी की संख्या में हो सकते हैं, ऐसे अनुमान है हमारा। और उन्होंने बड़ा नुकसान किया और जैसे आज रात की बात करें, जो पिछली रात गई, उस रात में भी जो है कब्रिस्तान वाले जो के पास का जो इलाका है जंगलात का, खेतों का, उसमें 25-30 हाथियों ने घुस के 25-30 बीघे के आसपास की ज़मीन पे धान की और गन्ने की फसल को पूरी तरीके से बर्बाद कर दिया है। और रोज़ रोज़ इतनी बड़ी संख्या में हाथी घुस रहे हैं, बड़ा जान माल का नुकसान कर रहे हैं, खास करके खेती का नुकसान कर रहे हैं, तो लोगों में बड़ा गुस्सा है। लोग वन विभाग के पास आके भी थक गए हैं। कभी आश्वासन मिलता है कि ये हो जाएगा, कभी कहते हैं नाली खुदवा देंगे, कभी कहते हैं फेंसिंग कर देंगे। ऐसा नुकसान तो कभी हुआ ही नहीं है जितना इन पिछले कुछ ही दिनों के अंदर हुआ है।
मौके पर पहुँचे वन रेंज अधिकारी जयपाल सिंह रावत ने ग्रामीणों को आश्वासन देते हुए कहा कि शीघ्र ही जंगल किनारे खाई खोदने का कार्य शुरू किया जाएगा, जिससे कि हाथियों की आवाजाही आबादी क्षेत्र में बंद हो सके।
ये हल निकालेंगे, कोई हाथी खाई खोद दी जाएगी और जो भी और विकल्प होंगे उनको तुरंत किया जाएगा। अपने काम तुरंत प्रारंभ कर दिया जाएगा कल से, दस तारीख से। पूरी गश्त बढ़ेगी रात रात बेरात दस बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, जो भी हमसे हमारे स्टाफ जो है पेट्रोलिंग करेगा। एक तो स्टाफ पेट्रोलिंग करेगा इसमें, दूसरा जो है हाथी खाई तुरंत खोदी जाएगी।
बीडीसी राजेंद्र तड़ियाल ने कहा कि किसानों ने इतना महँगा धान लगाया है, कर्ज लेकर किसानों ने खेती की है, किसानों के नुकसान का मुआवजा मिलना चाहिए।
हाथी ने बहुत ज़्यादा फसल का नुकसान, गन्ना और धान कम से कम तीस से चालीस बीघा बिल्कुल बर्बाद कर दी, तो लोगों का गुस्सा होना जायज़ है। और इस निमित्त रेंजर को बुलाया गया और रेंजर साहब से बात करने के बाद निर्णय लिया गया कि इसमें खाई खोदने का निर्णय हुआ है कि जंगलात के बीच में और ग्रामीणों के बीच में जो एक खाई पहले से भी खुदी हुई थी उसको दोबारा से सही करने के लिए रेंजर साहब ने आश्वासन दिया है। मैं चाहूँगा कि रात को जो गश्त होती है वो गश्त भी बढ़ाई जाए, क्योंकि जंगली जानवर लगातार क्षेत्र में बढ़ रहे हैं और बहुत बड़ा झुंड जो है आजकल राजीव national पार्क में हाथियों का आया हुआ है। तो इस निमित्त रेंजर साहब से हमने अनुरोध भी किया कि क्षेत्र में गश्त बढ़ाई जाए।
आप देख रहे हैं दखल न्यूज।